आज है 27 मार्च 2024, दिन बुधवार।
Welcome back to clean news MP. चलिए देखते हैं मध्य प्रदेश की 25 फटाफट बड़ी खबरों को। इससे पहले आप न्यूज को कहां से देख रहे हैं हमें कमेंट में बताना बिल्कुल ना भूलें। साथ ही हमारे फेसबुक पेज को भी फॉलो करें। फेसबुक पेज का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है।
बहनों के लिए जारी रहेंगी सभी योजनाएं, झूठ बोलना हमारी आदत नहीं, सागर में बोले सीएम मोहन यादव। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बहनों के कष्टों को देखा और उन्हें दूर करने के हर संभव प्रयास किए। इसी कड़ी में उज्ज्वला योजना, प्रधानमंत्री आवास योजना के अंतर्गत पक्के मकान का सपना साकार कर रही हैं। इसी प्रकार उन्होंने लाल किले से स्वच्छता का आगाज किया और घर घर शौचालय बनवाकर माताओं बहनों की परेशानी दूर की। मुख्यमंत्री डॉक्टर यादव ने कहा कि पूर्व मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के मार्गदर्शन में चलाई जा रही योजनाओं को धरातल पर क्रियान्वित करने के लिए कार्य किया है। कोर्ट ने कहा, जरूरी नहीं संविधान द्वारा दिए हर अधिकार का आनंद लिया जाए। चिंता की बात है कि आजकल युवा ऐसे विकल्प चुन रहे हैं। ये जरूरी नहीं कि संविधान के द्वारा प्रदत्त हर अधिकार का आनंद लिया जाए। हमारे देश में बेरोजगारी भत्ता दिए जाने की कोई व्यवस्था नहीं। इसका मतलब है कि आपको अपनी और अपने साथी की रोजी रोटी का इंतजाम खुद ही करना है। आपको कम उम्र में ही जीवन के संघर्ष में उतरना होगा। इलाज में लापरवाही करने वाले डॉक्टर्स की अब खैर नहीं। अस्पताल में मरीजों की जान जोखिम में डालने वाले लापरवाह डॉक्टर्स की अब खैर नहीं है। एनएमसी की एथिक्स कमेटी की बैठक में इस तरह के मामलों की शिकायत पर छह महीने के अंदर कार्रवाई के निर्देश दिए गए। इसके साथ ही डॉक्टर की सुरक्षा और ओपिनियन को लेकर भी नए सिरे से गाइडलाइन तय की जा रही हैं। इकतीस मार्च तक भरें प्रॉपर्टी टैक्स, नहीं तो होगी कार्रवाई। 31 मार्च को समाप्त हो रही वित्तीय वर्ष का टारगेट पूरा करने के लिए जबलपुर नगर निगम ने नया हथकंडा अपनाया है। निगम प्रशासन ने करदाताओं से अपील की है कि 31 मार्च के पहले सभी नागरिक अपने कर व बकाया राशि को जमा कर दें। ऐसा न करने पर 1 अप्रैल से देय राशि दुगनी कर दी जाएगी। आचार संहिता के उल्लंघन पर पांच मिनट में होगी कार्रवाई। लोकसभा चुनाव की आदर्श आचरण संहिता लागू हो गई है। आदर्श आचरण संहिता के उल्लंघन के मामलों की ऑनलाइन शिकायत आप भी कर सकते हैं। ऐसे किसी भी उल्लंघन के मामले का वीडियो और फोटो लेने के पांच मिनट के अंदर इसे सी विजिल सिटीजन ऐप पर भेजना होगा। इसके लिए उसे मोबाइल पर जीपीएस ऑन रखना होगा। सीएम यादव ने कहा, मैं उस पार्टी का हिस्सा जिसने आदिवासी को बनाया राष्ट्रपति। सीएम मोहन यादव ने आदिवासी और महिलाओं को लेकर बड़ा बयान दिया है। उन्होंने कहा कि मैं उस पार्टी का कार्यकर्ता और सरकार का मुखिया हूं जिसने पहली बार किसी आदिवासी बहन को राष्ट्रपति के पद पर पहुंचाया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने नारी शक्ति वंदन अधिनियम लाकर लोकसभा और विधानसभा की सीटों में महिलाओं को 33 प्रतिशत आरक्षण दिया। कांग्रेस ने देश में लंबे समय तक शासन किया, लेकिन इस निर्णय से वो भी दूर रहे।
पहले चरण की छह सीटों के लिए अब तक उनसठ नामांकन पत्र जमा। मध्य प्रदेश में पहले चरण के लोकसभा चुनाव में शामिल छह सीटों के लिए अब तक उनसठ नामांकन पत्र जमा हो चुके हैं। आज नामांकन पत्र जमा करने का अंतिम दिन रहेगा। तीन बजे तक रिटर्निंग ऑफिसर के कार्यालय पहुँचने वालों के नामांकन पत्र स्वीकार किए जाएँगे। 28 मार्च को इनकी जाँच होगी। 30 मार्च तक नाम वापस लिए जा सकेंगे। कुंडलपुर में आचार्य पद पदारोहण के लिए 11 एकड़ में बनाया जा रहा पंडाल, देश विदेश से पहुँचेंगे श्रद्धालु। दमोह के कुंडलपुर में 16 अप्रैल को आयोजित होने जा रहे आचार्य पद पदारोहण की तैयारियाँ तेज हो गई हैं। देश और विदेश से पहुँचने वाले यात्रियों और देश भर से आमंत्रित अतिथियों के रुकने, भोजन जैसी व्यवस्थाएँ बड़े स्तर पर हो रही हैं। सबसे खास यहाँ बन रहा मुख्य पंडाल है जो 11 एकड़ भूमि में बनाया जा रहा है। कुंडलपुर में यात्रियों की भीड़ और गर्मी को ध्यान में रखते हुए व्यवस्थाएँ की जा रही हैं। एसपी ने आदेश को नहीं लिया गंभीरता से, एचसी ने डीजीपी को सौंपी जाँच, जाँच अधिकारी थाना प्रभारी लपेटे में। मध्य प्रदेश उच्च न्यायालय ने बालाघाट जिले में दर्ज एक आपराधिक मामले की जाँच पुलिस महानिदेशक को व्यक्तिगत रूप से करने के आदेश जारी किए। High court justice GS Ahluwalia police अधिकारियों की ज़िम्मेदारी तय करने और एक महीने के भीतर रिपोर्ट पेश करने का निर्देश दिया। चुनाव में आपत्तिजनक पोस्ट के लिए हेल्पलाइन नंबर जारी। एमपी में लोकसभा चुनाव के दौरान उम्मीदवार या पार्टी को लेकर आपत्तिजनक पोस्ट डालना भारी पड़ सकता है। पुलिस ने चुनाव को लेकर आपत्तिजनक पोस्ट की सूचना देने के लिए हेल्पलाइन नंबर जारी किया। लोग हेल्पलाइन नंबर सात पाँच आठ सात छह दो आठ दो सात दो पर सूचना दे सकते हैं। इस नंबर पर व्हाट्सएप के माध्यम से भी सूचना दे सकते हैं। सूचना देने वाले का नाम गोपनीय रखा जाएगा और उसकी सूचना पर तत्काल ही कार्रवाई की जाएगी। आचार संहिता के चलते आयोजन बदला, छब्बीस लाख दीप जलाने का था लक्ष्य, अब जलेंगे सिर्फ़ पाँच लाख। धार्मिक नगरी उज्जैन में प्रतिवर्ष की तरह इस वर्ष भी शिव ज्योति अर्पणम कार्यक्रम धूमधाम से आयोजित किया गया था, जो कि इस बार महाशिवरात्रि पर नहीं, बल्कि 40 दिवसीय विक्रम महोत्सव कार्यक्रम के तहत 9 अप्रैल गुड़ी पड़वा पर आयोजित किया जाने वाला है। इस आयोजन में पूर्व की तरह इस वर्ष भी लगभग 26 लाख दीपक जलाने का लक्ष्य निर्धारित था, जिसके पीछे मंशा प्रतिवर्ष की तरह इस वर्ष भी वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाने की थी। लेकिन आचार संहिता के कारण इस वर्ष ये रिकॉर्ड नहीं बन पाएगा और इस वर्ष माँ शिप्रा के तट रामघाट पर 26 लाख नहीं, बल्कि सिर्फ़ 5 लाख दीपक प्रज्वलित कर माँ शिप्रा के घाट रोशन किए जाएँगे। गर्मियों में नहीं हो पाएगी नीलगायों की शिफ्टिंग, दक्षिण अफ्रीका के विशेषज्ञों का दल लौटा। प्रदेश में नीलगायों से निपटने के लिए दक्षिण अफ्रीका का जो दल मध्य प्रदेश में लाया हुआ था, वो अब लौट गया है। गर्मियों में नीलगायों को ट्रैंकुलाइज करके शिफ्ट करना संभव नहीं है, इसलिए अब गर्मी का मौसम जाने का इंतज़ार किया जाएगा। ग्वालियर के महाराजपुरा एयरफोर्स स्टेशन से लेकर मंदसौर, रतलाम सहित कई हिस्सों में नीलगायों के कारण बड़ी परेशानी होती है। ग्वालियर एयरबेस पर तो गंभीर खतरा है, इसी कारण बोमा तकनीक से नीलगायों से निपटा जाना है।
सेक्सटॉर्शन का नया ट्रेंड, महिलाओं की आईडी से चीन पाकिस्तान से भेजे जा रहे संदेश। राजधानी भोपाल के युवाओं के पास इन दिनों पाकिस्तान और चीन से व्हाट्सएप पर दोस्ती के संदेश आ रहे हैं। महिलाओं की तस्वीर व नाम वाली आईडी से आ रहे इन संदेशों में दोस्ती करने के लिए व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन करने के लिए ललचाया जा रहा है। जिन नंबर से मैसेज आ रहे हैं उनके डिजिट अलग तरह के हैं। साइबर एक्सपर्ट का कहना है कि संदेश सेक्सटॉर्शन का नया तरीका है जो युवाओं को ब्लैकमेलिंग के जाल में फंसाने के लिए आ रहा है। भोजशाला में श्रद्धालु दर्शन करते रहे एएसआई की टीम सर्वे। मध्यप्रदेश हाईकोर्ट की इंदौर खंडपीठ के आदेश पर धार की ऐतिहासिक भोजशाला में मंगलवार को पांचवें दिन भी भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण की टीम ने सर्वे कार्य किया। इधर सर्वे कार्य होता रहा, दूसरी तरफ सनातनी मां सरस्वती की पूजा अर्चना के बाद हनुमान चालीसा का पाठ करते रहे। इस दौरान सर्वेक्षण कार्य की गोपनीयता बनाए रखने के लिए सर्वेक्षण स्थल को पर्दे और कनात से कवर कर दिया गया था। ज्योतिरादित्य के बुआ कहने पर उमा का उमड़ा प्यार, बोली मेरा संबंध बहुत गहरा, आत्मीयता एवं सम्मान का। मध्य प्रदेश में लोकसभा चुनाव की तैयारी में नेता और पार्टी जुट गई हैं। गुना संसदीय क्षेत्र में चुनाव प्रचार के दौरान ज्योतिरादित्य सिंधिया ने पूर्व मुख्यमंत्री उमा भारती और उनकी दादी राजमाता विजयराजे सिंधिया के संबंधों का जिक्र किया। इस पर मंगलवार को पूर्व सीएम ने कहा कि ज्योतिरादित्य सिंधिया के साथ उनका संबंध बहुत गहरा, आत्मीयता और सम्मान का है। उन्होंने खुद को राजमाता विजयराजे सिंधिया की पांचवी बेटी बताया। कांग्रेस को फिर लगा झटका, विदिशा से पूर्व विधायक शशांक भार्गव भाजपा में शामिल। मध्य प्रदेश में विधानसभा चुनाव के बाद से कांग्रेस नेताओं की भगदड़ रुक नहीं रही है। आज बुधवार को विदिशा से पूर्व विधायक शशांक भार्गव कांग्रेस छोड़कर भाजपा में शामिल हो गए। उनके साथ विदिशा कांग्रेस के कई नेताओं ने भाजपा की सदस्यता ली। मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव, भाजपा प्रदेश अध्यक्ष वीडी शर्मा, पूर्व मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान और संगठन महामंत्री हितानंद शर्मा ने उनको सदस्यता दिलाई। नाथ के गढ़ में शाह भरेंगे हुंकार, छिंदवाड़ा से करेंगे चुनाव प्रचार का आगाज। लोकसभा चुनाव 2024 के लिए मध्य प्रदेश में बीजेपी जोर शोर से जुटी है। वहीं अब केंद्र के दिग्गज नेताओं का भी चुनावी प्रचार में उतरना शुरू हो गया। इसी कड़ी में केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह चुनाव के प्रचार अभियान के लिए मध्य प्रदेश आएंगे। मध्य प्रदेश में 40 डिग्री सेल्सियस पार हुआ दिन का तापमान, 30 मार्च से बदलेगा मौसम। प्रदेश में तपिश बरकरार है। मंगलवार को प्रदेश में सबसे अधिक 40.2 डिग्री सेल्सियस दिन का तापमान दमोह में दर्ज किया गया, जो सामान्य से 4 डिग्री अधिक रहा। प्रदेश में सबसे अधिक 22.6 डिग्री सेल्सियस रात का तापमान भोपाल में दर्ज किया गया। मौसम विज्ञानियों के मुताबिक वर्तमान में अलग अलग स्थानों पर बनी दो मौसम प्रणालियों के असर से हवाओं का रुख बार बार बदल रहा है। माउंट एवरेस्ट बेस कैंप पहुंची दो साल की सिद्धि मिश्रा, बनाया वर्ल्ड रिकॉर्ड। राजधानी भोपाल की रहने वाली सिद्धि मिश्रा ने छोटी उम्र में बड़ा काम कर दिया है। दो साल की उम्र में सिद्धि मिश्रा अपनी मां भावना डेहरिया के साथ माउंट एवरेस्ट के बेस कैंप पहुंचकर वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया। सिद्धि की मां भावना डेहरिया पर्वतारोही हैं। बता दें कि भोपाल बागसेवनिया निवासी दो वर्षीय सिद्धि मिश्रा अभी प्ले स्कूल में पढ़ाई करती हैं। सिद्धि बर्फीली हवाओं के थपेड़े, माइनस अट्ठारह डिग्री तापमान जैसे मुश्किल हालातों में माउंट एवरेस्ट के बेस कैंप पर हैं। अगले बीस दिन बंद रहेगा माँ शारदा देवी रोपवे का संचालन, श्रद्धालुओं को चढ़नी होगी खड़ी चढ़ाई। मेहर में श्रद्धालुओं को ऊंचे त्रिकूट पर्वत पर विराजमान माता शारदा के दरबार तक पहुंचाने वाले रोपवे आज बुधवार 26 मार्च से बंद हो जाएगा। हालांकि रोपवे की सेवाएं 4 अप्रैल से फिर से शुरू हो जाएंगी और दर्शनार्थी इस सुविधा का लाभ उठाते हुए बिना कठिनाई के माता शारदा के दर्शन की अभिलाषा पूरी कर सकेंगे। महाकाल मंदिर के 10 पुजारियों की हालत बेहतर, आज बुधवार को हो सकती है अस्पताल से छुट्टी। महाकाल मंदिर में भस्म आरती के दौरान लगी आग में झुलसे 12 पुजारी और सेवकों को इलाज के लिए इंदौर के अस्पताल भर्ती कराया गया। उनमें से 10 पुजारियों की हालत ठीक है, 2 पुजारी 30 से 40% तक झुलसे हैं और उन्हें डायबिटीज भी है, इसलिए उनका ज्यादा ध्यान रखा जा रहा है। एमपी में लाखों का गांजा बरामद, महिला समेत 3 आरोपी गिरफ्तार। नर्मदापुरम में पुलिस को नशे के खिलाफ बड़ी कामयाबी मिली। मुखबिर की सूचना पर इटारसी पथरौटा थाना पुलिस और आरपीएफ ने संयुक्त रूप से इटारसी रेलवे स्टेशन के आउटर के पास से 73 किलो गांजा जब्त किया। जब्त किए गए गांजे की कीमत बारह लाख पच्चीस हजार रुपए आंकी गई है। रेल यात्रियों के लिए खुशखबरी, यूपीआई से झट से बनेगा टिकट। रेल यात्रियों के लिए सरकार बड़ी सौगात लेकर आई है। दरअसल 1 अप्रैल से रेलवे जनरल टिकट की पेमेंट के लिए भी डिजिटल क्यूआर कोड का इस्तेमाल कर सकते हैं, जिससे कि यूपीआई के जरिए भी आप अपना जनरल ट्रेन टिकट खरीद सकते हैं। इसरो ने हासिल की एक और बड़ी उपलब्धि। इसरो ने एक और मील का पत्थर हासिल कर लिया है। भारत के सैटेलाइट पीएसएलवी ने शून्य कक्षीय मलबा मिशन पूरा कर लिया। इससे फायदा ये होगा कि अब इसरो नए मिशन के लिए जो भी रॉकेट लॉन्च करेगा उसका मलबा अंतरिक्ष में नहीं बिखरेगा। इसरो ने इस मिशन को ऐसे समय में पूरा किया जब दुनिया भर के वैज्ञानिकों के लिए अंतरिक्ष में मलबा एक बड़ी चुनौती बना हुआ है। आधारताल स्टेशन में बनेगा मेगा टर्मिनल, 100 एकड़ जमीन अधिग्रहण करेगा रेलवे। जबलपुर को जल्द ही जबलपुर और मदन महल रेलवे स्टेशन से बड़ा रेलवे होगा। यहां पर 12 से ज्यादा प्लेटफॉर्म होंगे, जहां से दिन भर में 30 से ज्यादा ट्रेन को रवाना किया जा सकेगा। इतना ही नहीं, 24 घंटे के दौरान 150 से ज्यादा ट्रेन को आवागमन होगा। दरअसल रेलवे आधारताल रेलवे स्टेशन को टर्मिनल बनाने जा रहा है, जो जबलपुर रेलवे स्टेशन से भी बड़ा और सुविधाजनक होगा।
तो ये थी आज की 25 फटाफट बड़ी खबरें। अगर आपको न्यूज पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। धन्यवाद।